अस्सलाम this is Bilal from videowaliSarkar. हमारे पास वीवो का लेटेस्ट V30 office के अंदर आ चुका है और वीवो ये कहता है कि ये मोबाइल फोन है पोर्ट्रेट मास्टर फोन। अब इस मोबाइल फोन के अंदर जो हाइलाइट्स हैं वो काफी ज्यादा हैं as compare to the other Vivo phones. उसकी रीजन ये है कि ये वीवो की V series का फोन है और यही वजह है कि यहाँ पर हमें बहुत ज्यादा हाईलाइट देखने को मिल रही है। यहाँ पर जो फिजिकल रैम दी गई है बारह जीबी है, लेकिन ये ओवरऑल आपको ट्वेंटी फोर जीबी वाला जो सिस्टम है वो प्रोवाइड करता है because it has that memory expansion का फीचर। पाँच सौ बारह जीबी के इंटरनल स्टोरेज के साथ ये वेरिएंट लॉन्च हो रहा है और ये यूएई की मार्केट के अंदर जब लॉन्च होगा तो इसके साथ प्री ऑर्डर के भी बहुत ज्यादा गुडीज मिलने वाले हैं जो मैं यहां पर आपके सामने लिख दूंगा ताकि आपको पता लग जाए। मोबाइल फोन के बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ है भाई this is the official smartphone Euro 2024 के ये स्पॉन्सर्स भी हैं। और भाई बॉक्स को हम कर लेते हैं ओपन। अब मोबाइल फोन तीन कलर्स के अंदर आता है। अगेन उनकी जो डिटेल्स हैं वो यहां पर आपको लिखी हुई नजर आ जाएंगी, बट हमारे पास ये जो कलर मौजूद है this is in my opinion the best looking colour इस पूरे लाइनअप का, बट आप मुझसे जो है वो इख्तलाफ भी कर सकते हैं। ये जो मोबाइल फोन है इसके बैक साइड पर आपको ड्यूअल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है जिसमें 50 मेगापिक्सल का ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन वाला कैमरा है जो कि आपका मेन कैमरा है, और उसके अलावा 50 मेगापिक्सल का ही अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा दिया गया है। अब यहां पर जो मेन चीज है वो इसकी पोर्ट्रेट फोटोग्राफी है और मैं आपको बताऊंगा कि यहां पर जूम लेंस की जरूरत क्यों नहीं फील की वीवो ने। इसके अलावा यहां पर आपको ये ऑरा लाइट 3.0 देखने को मिल जाती है which is basically a ring light जिसकी शेप जो है वो स्क्वायर रखी गई है और ये रिंग लाइट वाला इफेक्ट प्रोवाइड करती है जहां पर आपके फेस के ऊपर ये जेंटल लाइट भेजती है और उसका फायदा ये मिलता है कि एक तो आपके फेस पर जो लाइट है वो जोरदार नहीं पड़ती जिस तरह नॉर्मल फ्लैश की होती है, एंड दूसरा फायदा इसका ये होता है कि ये कलर एडजस्टेबल है, जिसका मतलब ये है कि जिस तरह की इन्वायरमेंट होगी ये उस तरह की इन्वायरमेंट के हिसाब से व्हाइट से येलो कलर जो है वो लाइट का कर सकती है। तो टेम्परेचर जो है इस लाइट का वो एडजस्टेबल है और वही वजह है कि ये काफी इंटरेस्टिंग है। अदर देन that भाई मोबाइल फोन की फिनिश काफी मजेदार है and this is very slim of a device. अगर आप डिवाइस की हैंड फील की बात करते हैं ये काफी स्लिम है। इनफैक्ट ये पांच हजार एम ए एच की बैटरी वाला I think one of the slimmest smartphones है जो कि इस टाइम मार्केट के अंदर मौजूद है। ऊपर वाली साइड की अगर आप बात करते हैं तो प्रोफेशनल पोर्ट्रेट को मेंशन किया गया है, नीचे टाइप सी की पोर्ट दी गई है, आपकी स्पीकर ग्रिल मौजूद है और भाई इस मोबाइल फोन के बॉक्स के अंदर फर्दर आपको ये सिलिकॉन प्रोटेक्टिव केस देखने को मिल जाता है, यहां पर कुछ पेपर वर्क मिल जाता है एंड इसके अलावा आपकी चार्जिंग की एक्सेसरीज हैं जिसके अंदर एक type A to type C वाली केबल है एंड वीवो की फ्लैश चार्जिंग वाला ये अडेप्टर मौजूद है जो कि 80 वॉट के ऊपर इस मोबाइल फोन को चार्ज कर सकेगा। तो यहां पर आपको ये 80 वॉट का अडेप्टर बॉक्स के अंदर देखने को मिल रहा है। ये 80 वॉट की फ्लैश चार्जिंग है जो कि काफी ज्यादा तेज है। और इसके अलावा आपको एक सिम पिन जो है वो बॉक्स के अंदर देखने को मिल जाती है। भाई इस मोबाइल फोन की अगर आप डिस्प्ले की बात करते हैं तो यहां पर आपको 1.5 के 120 हर्ट्ज एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है जो कि काफी ज्यादा फ्लूइड भी है। यहां पर इसकी जो ब्राइटनेस है डिस्प्ले की वो भी हमें काफी ज्यादा पसंद आई है। In fact this is one of the brightest displays in his price category. एक और चीज जो कि ऐड करना बहुत ज्यादा जरूरी है वो ये है कि इस डिस्प्ले के अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाता है। और यहां पर जो डिजाइन है वो भी काफी मजेदार रखा गया है क्योंकि आपको यहां पर वीवो ने बेसिकली जो पंच होल कैमरा है वो प्रोवाइड किया है। लेकिन मैं इसे इंपॉर्टेंट इसलिए समझ रहा हूं क्योंकि यहां पर जो फ्रंट कैमरा है वो 50 मेगापिक्सल्स का लगाया गया है और यहां पर फ्रंट कैमरा हो या बैक कैमरा हो सबके अंदर जो मेन हाईलाइट है वो इसकी पोर्ट्रेट फोटोग्राफी है, जिसके ऊपर मैं आगे बात करूंगा। बट पहले बात कर लेते हैं कि इसके अंदर इंटरनल्स क्या लगाए गए हैं। हमारी टेस्टिंग के अंदर इसके अंदर जो स्टोरेज हमें देखने को मिली है वो UFS 2.2 की स्टोरेज है। स्नैपड्रैगन 7 जेन 3 का चिपसेट लगाया गया है और this is the first time कि हम स्नैपड्रैगन जेन 3 देख रहे हैं, स्नैपड्रैगन 7 जेन 3 देख रहे हैं। और अगर आप इसकी एन टू टू बेंचमार्क की परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो हमें तकरीबन आठ लाख बारह हजार के करीब का जो स्कोर है वो इस मोबाइल फोन के ऊपर देखने को मिला है, विच इज प्रीटी डिसेंट। और आपको डे टू डे यूजेज के अंदर ये मोबाइल फोन काफी मजेदार जो सिचुएशन है वो प्रोवाइड करने वाला है। यहाँ पर फन टच ओएस 14 मिल रहा है और उसके साथ जो एंड्रॉइड का वर्जन है वो भी आपको एंड्रॉइड 14 ही देखने को मिल जाता है। तो आपके पास जो सिक्योरिटी पैचेस होने वाले हैं वो ऑब्वियसली एंड्रॉइड 14 के होंगे। सिक्योरिटी पैचेस की बात हो ही रही है तो वीवो ने यहाँ पर एसजीएस की जो रेटिंग है वो 50 मंथ्स की ली हुई है, विच बेसिकली मींस कि ये मोबाइल फोन 50 मंथ्स तक आपको फ्लुएंसी प्रोवाइड करेगा। और यहां पर अकॉर्डिंग टू वीवो जो बैटरी टेक्नोलॉजी है वो भी चार साल तक के लिए रेटेड है कि चार साल तक आपको बैटरी के जो मसले हैं वो फेस करने में नहीं आएंगे। भाई इसकी एन टू टू की परफॉर्मेंस हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे, बट इस मोबाइल फोन के अंदर जो चीज हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे वो थी इसकी पबजी की परफॉर्मेंस। यहां पर जो पबजी की परफॉर्मेंस है वो गेमिंग में बहुत सॉलिड आई है। अल्ट्रा एचडीआर के ऊपर ही आपको अल्ट्रा फ्रेम रेट प्रोवाइड कर देती है। मैं रेफरेंस के लिए बता देता हूं कि 90% फ्लैगशिप्स जो कि हम इस चैनल के ऊपर चेकआउट करते हैं उनमें सिर्फ एक डिफरेंस होता है कि वो एक्सट्रीम फ्रेम रेट भी सपोर्ट करते हैं। इसके अलावा आपको आ, कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलता, विच इज इंटरेस्टिंग क्योंकि ये जो मोबाइल फोन है फ्लैगशिप प्राइसिंग से काफी नीचे आता है। अच्छा भाई, इस मोबाइल फोन की कैमरा सिचुएशन के ऊपर थोड़ा सा चलते हैं। हमने यहां पर इस मोबाइल फोन के कैमरास को टेस्ट किया है and boy oh boy the camera is good. इस मोबाइल फोन की अगर आप फ्रंट कैमरा की बात करते हैं तो यहां पर आपको 50 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा जो है वो देखने को मिल जाता है and this is a wide angle camera, तो आपको काफी वाइड सेल्फीज जो है ये कैमरा प्रोवाइड कर देता है। और मजेदार बात यह है कि क्योंकि ये 50 मेगापिक्सल का कैमरा है तो अगर आप थोड़ी जूम्ड इन जो सेल्फीज है वो भी लेना चाहते हैं तो ये आपको 2x की ऑप्शन जो है वो भी प्रोवाइड कर देता है। और ये 0.8x का वैसे लेंस है, but this is a very bright camera और कोई भी तस्वीर वो बहुत अच्छी आती है। वीडियो क्वालिटी की अगर आप बात करते हैं तो इस वीडियो को देख के आपको अंदाजा हो जाएगा कि इस मोबाइल फोन का फ्रंट कैमरा कैसा है। अब वीवो के फोन्स के ऊपर जब भी क्रिटिसिज्म आता है प्राइसिंग पे आ जाएगा, बाकी चीजों पे आ जाएगा, बट रिलायबिलिटी और कैमरास ये दो एरियाज हैं जिनमें वीवो के फोन्स हमेशा अच्छे कंसिडर होते हैं। और यहां पर भी आप देख सकते हैं कि इसकी क्वालिटी कितनी ज़्यादा क्रिस्प है। अच्छा यार, यहाँ पर एक और चीज़ जो कि ऐड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इस मोबाइल फोन का ये जो वाइड एंगल कैमरा है, जब डिटेक्ट करता है कि आप ग्रुप सेल्फीज ले रहे हैं तो ऑटोमेटिकली अपने वाइडेस्ट मोड पर चला जाता है। बैक कैमरा की अगर आप बात करते हैं तो बैक कैमरा के अंदर सबसे पहली चीज़ जो कि मैं ऐड करना चाहूंगा वो ये है भाई कि यहाँ पर ये ऑरा लाइट मौजूद है। आप देख रहे हैं ये बहुत ऑरेंजी फील हो रही होगी। रियलिटी ये है कि मोस्ट ऑफ द टाइम ये ऑटोमेटिक काम करती है, तो आप इसको ऑटोमेटिक मोड पर डालते हैं और ये रूम की लाइटिंग को देखते हुए जो है वो लाइट करती है। क्योंकि हमारी स्टूडियो लाइट्स इस कलर की है तो ये इस कलर की हुई हुई है, बट आप इसको मैनुअली भी एडजस्ट कर सकते हैं और आप इसको जो रंग देना चाहें स्पेक्ट्रम के ऊपर आप वो दे सकते हैं। ये आरजीबी नहीं है, this is like the ring lights जो कि आप वीडियो के लिए यूज करते हैं, ये एग्जैक्टली वैसी रखी गई है। वीडियो के अंदर आपके पास 4K रेजोल्यूशन की ऑप्शन भी अवेलेबल है और यहाँ बैक कैमरा के अंदर अगर आप इसको 1080p मोड पे करते हैं तो आपके पास अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा की भी ऑप्शन मौजूद है। अब बैक कैमरा भी क्योंकि 50 मेगापिक्सल का है तो यही वजह है कि आपको यहाँ पर अगेन 2x का जो ऑप्शन है वो देखने को मिल जाता है। पोर्ट्रेट मोड का ऑप्शन भी यहाँ पर दिया गया है। ऑब्वियसली ये जो मोबाइल फोन है पोर्ट्रेट फोटोग्राफी के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस करता है और यहाँ पर हमने कुछ पिक्चर्स खींची भी हैं तो मैं आपको दिखा भी देता हूं कि इसका जो पोर्ट्रेट मोड है वो एग्जैक्टली किस तरह से काम करता है। एक चीज जो कि हम लोगों ने नोटिस किया वो ये है कि इसकी जो एज डिटेक्शन है वो बहुत ज्यादा क्रेजी है और इवन अगर आप बालों को देखें तो यूजुअली जहां पर फोन सफर कर रहे होते हैं इसकी जो एज डिटेक्शन है वो बहुत ज्यादा सॉलिड है और ह्यूमन फेसेस और जो कलर्स हैं उनको ये मोबाइल फोन बहुत अच्छी तरह से पिक करता है। तो अगर आप एक ऐसा बंदा है जो कि कैमरा के लिए फोन ढूंढ रहा है तो यस, इस प्राइस कैटेगरी के अंदर जिसमें ये वी सीरीज आया करती है, ये मोबाइल फोन एक काफी इंटरेस्टिंग डिवाइस हो सकता है। एक और चीज जो कि यहां पर मैं ऐड करना चाहूंगा वो ये है कि जैसे मैंने बताया है कि this is the slimmest phone by Vivo जिसके अंदर पांच हजार एमएएच की बैटरी आई है। इनफैक्ट अगर आप मार्केट की बात करते हैं तो बहुत थोड़े फोन्स हैं जिनके अंदर इस स्लिमनेस के साथ पांच हजार एमएएच की बैटरी है, तो आपको जो बैटरी लाइफ है वो भी काफी सॉलिड मिलने वाली है क्योंकि स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री जो है वो वैसे भी काफी एफिशिएंट चिपसेट है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और जब तक ये वीडियो आप लोग देखेंगे ये मोबाइल फोन जो है इसके प्री ऑर्डर्स ओपन हो चुके होंगे। मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर जो लिंक है वो छोड़ दूंगा जहां से जाकर आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। मुझे आप लोग बताएं कि इस मोबाइल फोन के रिलेटेड आपके क्या ओपिनियंस हैं। चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। This is Bilal signing off. अल्लाह हाफिज़।